हे एवरीवन आज बनाएँगे choco lawa cake बस बिस्कुट से। और जो नॉर्मल चॉकलेट आपको मिल जाए ना, बस वही काफ़ी है। तो मैंने बिस्किट को ग्राइंड कर दिया है। इसमें दूध डाला है। दूध डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो बिस्किट कोई सा भी ले सकते हैं। मैंने हैप्पी हैप्पी और टाइगर बिस्किट का यूज़ किया है। और अब डालेंगे इसमें बेकिंग सोडा। ये बेकिंग पाउडर का डब्बा है। मैंने इसमें बेकिंग सोडा रखा है और अच्छे से इसे मिक्स किया है। अब आप चाहे तो मोल्ड ले लीजिए या फिर मेरे पास एक कटोरी था ना मतलब जो नॉर्मल घर में हमारे पास कटोरी होती है ना, वही कटोरी मैंने लिया है। और बीच में ना मैंने दो चॉकलेट के बीच में मैंने वाइट चॉकलेट का यूज़ किया है। और इसे ना हम बॉईल करके बेक करेंगे। तो आप देख सकते हैं, मैंने चढ़ा दिया है गैस पे। तो अब इसे 10 मिनट बाद हम चेक करेंगे। तो हमारा जो choco lawa cake है ना, वो परफेक्टली रेडी है। बहुत ही अच्छे तरह से बेक हो गया है। अब इसे उल्टा करके, कटोरी को उल्टा करके प्लेट में रखेंगे और कट करके सर्व करेंगे। तो आप देख सकते हैं चॉकलेट बहुत ही मेल्ट हो गया है। तो खाने में तो बहुत ही बढ़िया लग रहा था। अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर से एक लाइक कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।